अगर आपको इस बार 80 प्लस mqs का टार्गेट कवर करना है तो आप हमें इस नंबर पर कॉंटेक्ट और वाट्स अप करिए जिसमें आपको मिलेगा डेली वीडियो पीडिया नोट्स और ओर उनलाइन टेस्ट सिरीज सो जल्दी से जॉइन करिए लेंगविज कैसे है तो जल्दी दिखते हैं ता मोस्ट इंशेंट लैंगविज अगर वाद करें अगर हम तो यहां पर सबसे प्राणी लैंगविज थी वो थी सांस्कृत तो उसके बाद अगर हम दक्षिन भारत इनकी साउथ इंडिया के बात करें तो इनकी लैंगविज है ता मिल Scholars are the opinion that तेल्गू, मल्यालम, अन कर्ना लैंगविज वर आलसो यूस्ट अज का लोकल लैंगविज बोली जाती थी यानि कि जो South India की जो भाषा थी वो तमिल थी और local language थी वो तेलगु मल्यालम और कन्नल लेंगवेज थी After contact with Vedic literature many Sanskrit words were adopted here and BCs आप देखें यहाँ पर बात हो रही है कि अगर यहाँ पर देखें बात क्या हो रही है कि जो Tamil language है यानिकि अगर हम Tamil language की बात करें तो Vedic Sanskrit से संपर के बाद यानिकि जो तमिल language है अगर मुसे connect करके देखें तो वेदिक Sanskrit के बाद यहाँ पर Sanskrit भाशा के अनेक शब्द अपनाए गए यानिकि देखें कि जो Sanskrit जो भाषा है जो शब्द है वो हमें कहां भी मिलते हैं वो हमें मिलते हैं वेदों में यानकी वैदिक लिट्रेचर में हमें Sanskrit भाषा की शब्द मिलते हैं उसके बाद अगर हमें Sanskrit भाषा के Sanskrit language के कुछ अगर words देखने हैं तो वो हमें मिलेंगे Tamil भाषा में Tamil language में ठीक है इनकी जो 3rd century जो है 3rd century में देखे कि क्या हुआ था कि जो 44 जो वर्णोब अधारित एक लिप्पी का विकास हो यह अगर हम तमिल भाशा की तमिल लेंग्वेज की बात करें तो यह 3rd century BC जो इसा पूरम में यह 44 जो वर्ण है इसमें उसके अधारित उसके उपर एक लिप्पी बनाई गई है एक script बनाई गई है संगम literature was written in this script अब देखे जो संगम literature है वो तमिल भाशा में यहनकी इसी के उपर अधारित है 44 characters script के उपर अधारित है archaeologists have found records written in more than 75 brahmi script in madura and its surrounding caves आप देखे कि जो archaeologist है यहनकी जो पूरा तत्व जो विभाग के होते हैं जो खोज करते हैं उनको देखे कि 75 से भी यहनकी 75 से भी ज्यादा जो ब्रह्मी लिप्पी है ब्रह्मी लिप्पी का मतलब है कि जो बाईं से दाईं और यहनकी जो लेफ्ट साइड से राइट साइड के और लिखी जाती है इनकी left से right के जो लेखी जाते हैं जिसे ब्रह्मी लिपी कहते हैं उन्हें 75 से ज़्यादा इनकी 75 से ज़्यादा जो है जो इसके अभिलेक मिले हैं इनके क्या मिले हैं अभिलेक यानकी इसके जो caves हैं caves में जो लिखा हुआ है वो मिला है इसके अंदर आप देखें कि इनमें से जो तमिल भाषा के साथ प्राकृत भाषा के कुछ शब्द का भी प्रयोग हुआ है आपको जानते हैं कि जो प्राकृत भाषा है वो बुद्धिसम जैनिसम के टाइम के बोली जाती थी तमिल कर साथ देखें प्राकृत भाषा का भी यहाँ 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 प्राकृत भाषा का भी यानि कि यहाँ पे अगर हम बात करें यहाँ पे दक्षिन के जो अगर हम दक्षिन के पूरे इत्यास को देखें तो यहाँ पे दक्षिन के लोगों के बारे में जाने तो यहाँ पे देखें लाइफ ऐसी थी कि जो पहला जो संगम साहिते था ठीक है जो पहला जो संगम साहित तमिल अकैडमिक्स के बारे में जानकारी लेनी है तमिल अकैडमिक्स के बारे में जानकारी लेनी है तमिल अकैडमिक्स के बारे में मतलब है कि जो लिट्रेचर है यानकी जो साहित्य है जो लिट्रेचर है जो तमिल भाशा में है वो कैसे होगा आप देखे जो तमिल भाशा क उसको Tamil Literature को संभाल के रखा यहाँ आपको मैं और चीह बता दूँ यहाँ पे लिखा नहीं है आप लिख सकते हैं देखे तमिल भाषा की जो ग्रैमर की बुक है उसका नाम है टोलकापियम ठीक है टी ओलकापियम यानिकी देखे जैसे संस्क्रीद भाषा की बुक है ना संस्क कहते हैं तोलकापियम डगवेश डी ओलकापियम लेंग्वेश अंजरी चीमट अब इसे नोट कर सकते हैं अब बात करते हैं यहाँ पे हम संगम लिटरेचर या संगम शाहित्ति के बाएब में तो बाद इखें दिखें देखें संगम वास्व ऐज़ यूणियन और मंडल अर्थवा मंडल था यानिके संगम केसे कहा जाता था संगम कहा जाता था कि जो तमिल जो कवी है जो पॉइ्ट से उनका एक ग्रूप अनको कहते थे संगम अब देखे उसके बाद जो संगम कवी है इनकी जो संगम पॉइ्ट है उनको state की सहाईता जो राज है यहां पे रहते थे उनकी जो help यह जो साहिता जो प्रापत थी ठीक है friends तो जिसके कारण क्या होता था कि संगम में जितने भी जो साहिते इनकी literature जो बनाए जाते थे तो उनकी साहिता से उनको बनाए जाते थे जनकी ऐसा था कि जो संगम के जो पोईट थे जो संगम के जो कवी थे उनमें देखें कि जो संगम में जो जो राज्य में जिस राज्य में वह रहते थे उनको वहां के वहां पे क्या था कि उनको वहां पे उनको उनकी साहिता प्रापत थी तो जैसे ही मान लिजे कि कोई वी मह पर अगर कोई साहित्ते है कोई लिट्रेचर है वो लिखना आता था तो उनको काफी असान हो जाता था सरकार वहाँ पर उनको दिखें कि जो हेल्प में दिती थी काफी स्टेट इट इस कोरेक्टेट टु बलीव दैट दा संगम मस्ट है बीने इनकी इसका क्या मलब है कि यह माना इनकी यह सही माना जाता था कि जो संगम साहित्ते है इनकी जो तमिल लिट्रेचर है वो काफी जादा है वो उसका काफी जादा है इसलिए अगर हम आज की बात करें देखिये तो जो साहित्ते है जो आज हमें जो पूरा नहीं है पर उसका छोटा सा हिस्सा आज हमारे हमारे पास है तो अगर हम बात करें यहाँ पर देखें, ब्रॉडली, this literature is found in the following compilation, नार्नी, कुरुंडाई, तीक है, यानकी इसे कहते हैं, नर्नाई, कुरुंद होई, एन्गुरु नुरु, एन्गुरु नुरु, पतुपत, पदी तुपतु, परिपाडल, कली तो होई, अहनना नारु, औ और पुर्नुनारु, ठीक है, यह क्या चीज है, यह वो चीज है, कि जो, जो हमें देखें, मैंने आपक बताने, जैसे कि जो संगम साहिते पूरा नहीं है, उसका छोटा सा पाठ हमारे पास है, तो यह जो हमारे पास जो साहिते हैं, यह बोक्स है, या कुछ भी है, इनकी ब विद्वानों का यहां तक मानना है विद्वानों की यह राय है जो स्कॉलर हैं को यह मानना है कि जो तमिल कवी है उनके कुल तीन संगम हुए है जो तमिल कवी है जो तमिल कवी है जो तमिल कवी थे उनके तीन संगम है जिनके ग्रूप में देखे कि 8,598 जो है वो कवी थे उपर देखे इनके कवी ने ही इतना सब कुछ लिखा है आप देखे कि एक विक्ति के यहनकी एक परसन ऐसा कोई साहिते लिख नहीं सकता तो इतने कवी ने यह लिखा था उसके बाद देखते हैं यहां पर दिक कॉंपोजिशन मैंचन अब और अवैल्बल टोडे टूटलिंग 2,289 अगर आज की बात करें यहनकि अगर आज बात करें जो हमारे जो आज उपलब्द है जो चीज़े हमारे पास अवेलबल है उन में से कुल 2299 नहीं 2289 से बोलते हैं इंग्रिश में 2289 जो है वो हमारे पास क्या है वो उपलब्द है ठीक है यानि कि आप देखे कि 8598 जो कवे न भाग लिया तो उसमें सिर्फ देखे कि 2289 जो है वो ही यहां प some of these poems are very short only three lines and some are very long commentary has also been given at the end of the most of the poems which mentioned the name of the poets and the circumstances of the poem आप देखे कि इसके बाद देखे यहां पर हम बात करने वाले यहां पर हम यह देखने वाले हैं कि इन में से जो कुछ कविताय हैं कि इसमें से कुछ जो poems थी वो बहुत चोटी थी जाता देखे वो तीन-तीन लाइनों की होती थी जो तीन लाइन से जादर नहीं होती थी त तो जातर ये दिखा गया है कि जो जब भी कोई यहां पर देखे कि हमें कोई भी पोएम देखने हो मिलती थी तो उसके अंत में क्या होता था कि जो जिसने यह पोएम लिखी होती थी उसका नाम लिखा होता था उसका विकार यहां पर नाम लिखा हुआ था और उसने किन-किन में किन किन सिटेशन में इनको रचना इनकी की थी वो भी इसके साथ लिखा होता था दा फर्स्ट हू इंट कोस फर्स्ट तो संगम्स अबाउट प्रोवाइद इस्ट्री और नॉट क्रेट देम दा लिट्रेचर इन अर आइडिया अबाउट नॉट तमिल पोईट्स तमिल पॉट्स मस्ट हैं पर्टिसिपेट इन दा यहां पर पर किसके तीन संगम थे जैसे मैंने आपनों पृता चुक हाँ जो पहले दो संगम थे यहां कि पहले दो संगम थे उसके बारे में हमारे पास कोई भी हिस्ट्री अवेलबल नहीं है अगर हम कहें ना कि पहले दो संगम में यह हुआ था वो था तो वो हमारे पास अवेलबल नहीं है ठीक है तो जो तीसरा संगम हुआ था उसके बारे में हमें थोड़ी थोड़ी जानकारी जो प्रापत हुई है यानकि जो भी हम संगम साहित्ते के बारे में बढ़ते हैं वो हमें तीसरे संगम से ही मिलता है पहले दो संगम के बारे में हमें कुछ भी नहीं पता यहाँ पर देखे कि जो संगम है यहन की जो संगम है वो पांडियों की रायधानी मदरा में है यहन की जो संगम है वो कहां पर है वो पांडियों की जो रायधानी है वो मदरा में है आप देखे हम संगम जो आगे संगम काल भी पड़ेंगे अच्छे से ठीक है तो इसमें देखे कि इस समेल में देखे कि जो त आप देखें कि एक विद्वान ये कहते हैं यहाँ पे कि जो 473 जो पोईट्स है और जो पोईट्स है यहनकी कवित्री यहनकी मेल और फीमेल दोनों ने 473 यहाँ पे क्या था पार्ट पे लिए था तो तमिल सा हित्य अगर हम देखें यहनकी अखर हम तमिल लिट्रेचर के बारे में हम देखें तो यह जो संगम है वो 9900 यहनकी 9900 जो एर है तब तक यह चले थे तेगा यहनकी जो यह संगम था यह इतने वर्षट तक चला था यहाँ देखें कि लेकिन इस बात को कुछ विद्वान जो है सही नहीं मानते हैं वो यह कहते हैं कि यह इतने लंबे समय तक नहीं चले थे ठीक है यह इतने लंबे समय तक देखें कि यह नहीं चले थे वो यह कहते है कि हो सकता है कि इतने लंबे समय तक संगम जो साहित्ते है जो उसके जो इंशेंट वाला काम है जो इतने प्राचीन है जो प्राणा है उसके जो वह इस आपसे लगा रहे है कि ताकि जो इसकी जो गरीमा है जो इसकी इंपोर्टेंस है वह बनी रहे तो यह की विद्वान मानते कि इतने वर्षत तक चला था बाकी यह नहीं मानते जो संगम साहित्यों देखें उसके अनुसार हमें बता चलता है कि जो तीन समेलन थे वो जो हुए थे उन्हें ठीक है जो तीन समेलन थे जो तीन समेलन की जो 197 जो पांडय राजा है उन्होंने स्रक्षिन ब्रदान किया था ठीक है एंकी जो एक सस्तान में जो पांडियन जो किंग थे उन्होंने संगम साहिद्यों को जो सुरक्षित रखा था प्रोटेक्शन दी थी ठीक है फ्रेंट्स तो ये थो हमने यहां पे जान लिया आपको समझ में आया होगा तो अगर आगे हम बात करेंगे क्रिशन टाइम की यान की रचना काल की कब हुआ था देखेंगे देर इस लॉट ओफ डिस अग्रिमेंट अमंग स्कॉलर अपॉजिशन पिरियोड ऑफ संगम लिटेचर इस लिटेचर वास कंपाइल दूरिंग दा पिरिएट 300-680 नो मैंटर वर्ट इस क्रेशन पिरिएट बट नो वन कैन डैनी इट इस इंपोर्टन्स एज इस्टोरिकल सोर्स देखें संगम साहित्ते की यहां पर अगर हम बात करें तो इसके बारे में बहुत सारे मत्भेथ हैं बहुत सारे यहां पर देखें कॉमपोजिशन्स हैं तो कुछ विद्वानों की लगड़ आए हैं तो देखें कुछ विद्वान यहां पर यह कहते हैं कि जो यह इतिहास है यह कब लिखा गया था यह लिखा गया था तो इसे इंकार नहीं किया जा सकता तो आगे हम बात करेंगे इसके इसके इंपोर्टन्स के बारे में तो तले इसको भी एक बात देख लेते हैं संगम लिट्रेचर इस दा ओनली लिट्रेडी सोर्स देट फर्स गिवस डिटेल एंड क्लियर लाइट ओन दा फार साउथ देखें जो अगर हम संगम लिट्रेचर पढ़ते हैं इससे हमें जो दूर दक्षिन तक यहनकि जो साउथ इंडिया हमारा है वो कितना दूर तक जो फैला हुआ है संगम साहिते से हमें पता चलता है कि जो इतनी दूर तक दक्षिन में जो लोग रहते हैं उनका जीवन उनकी लाइफस्टेल कैसी है देखें यहां से हमें यह तो बात पता नहीं चलती कि जो तमिल साहिते के समय यहनकि तमिल साहिते के टाइम पे वो समय पोलिटिकल सिस्टम कैसा था कब शुरूँ था कब खतम वह था ऐसा कुछ नहीं मिलता पर यह तो जाना यह तो हमें जरूर वहां पे पता जलता है कि उस समय में वहां पर देखें वो यहां पे जरूर थी पहले इडिस फॉर्म दिस लिट्रेचर दैट वी नो दैट थ्री मेन स्टेट्स ओफ दा साउथ पांट्या, चोल एंड चेर वर इन कलिफ्ट देखें हमें इसके बार में यह तो पतने जलता है कि प्रिटिकल सिर्म कब स्टार्ट हुआ था पर यह जरूर मिलता है कि जो दक्षन के यहनकि साउथ इंडिया को जो तीन जो मुख्य यहनकि जो में जो स्टेट थी वो चोल चेर की पांटन थी ठीक है चोल चेर पांटन थी प्रिट थी आपे जह उनटन के दर अतूर्सूर्ट चोल चेर ड़ादो का पूमेंग इंडिया चुछ प्रॉच्ट लाजा चोल चैनटन कि टृम्टर्टी है प्रिट अबनेंग आपने लिए इंड पूम्टर्टी तॉम्ह पन्टिया फॉम्हें प्रॉम्हें individualist and are in culture of the North Exchange. A lot of provided a co-ordinated culture of the country. जो तिन राजजे थे, चोल ची रपाण्डया, उसमें देखे कि जो विदेशी विपार था, वो कावी दूर तक फैला हुआ था. उनके विपारिक शहामंद के बाड़े में बते जलता है कि वो कैसे थे. इससे में यह पता चलता है कि जो संगम साहित्ते इसमें जो कविताएं हैं जो पोएम से वहाँ पे वो बहुत अच्छी थी बहुत अच्छी तरह के मानी गई है देखें यहां पर तमिल लैंग्वेज में काफी संस्कृत की भाषा का इस्तमाल हुआ है तो यही बात करते हैं नाइटी बीसी के असपर से देखें आपको पता है कि देखें आपको थोड़ा सा इसका मैं इतियास बताएं ताओं क्या है जिसे आपको थोड़ा सा अच्छा भी लगेगा और अच्छा जाने का मोंका मिलेगा देखें जब भारत में आया याणकी इंडियम है तो उनके आने का आँखें कारण क्या था आप जानते कि जो मगद सामराजे है यांकी जो मगद सामराजे था जो मगद एंपायर था वो वहाँ पर जब मौरे वन्ष भी खतम हो जाता है उसके बाद जो आने वाले वन्ष भी वहाँ पर खतम हो रहे हैं यान कि मगद समराजे देखे इसकी जो शक्ती है इनकी जो पावर है बहुत कम हो रही है उसके बात क्या हुआँ, इसका फाइदा उठाया विधेशавно है यानिकि उन्होंने ये दिखा कि मंगद समीराजे पर राज करने वाले यानिकि मंगद का जो एमपायर इसके उपर जो राज कर रहे हैं राजा वो बहुत जादा अच्छे नहीं है तो उन्हें इस बात का फाइदा उठाते हुए उसके उपर हमले करने शुरू कर दिये तो ऐसा नहीं है कि किसी एक नहीं आकरमन किया बहुत जादा जो लोगों ने वहाँ पर आकरमन किया तो आप देख सकते हैं कि जहाँ पर देखें कि डेमेट्रियस आए फिर मेनेंडर आए इंडो ग्रीक्स के आप देख सकते हैं कि इंडो ग्रीक्स आगे थे इंडो ग्रीक के बाद देखें फिर शक आए फिर इनके बाद देखें कि जो पार्थियन आए फिर आगे जाके मैं कि कई ऐसे मलगी कई ऐसे जो विदेशी आक्रमन हुए जिन्होंने भारतपर कबजा करना चाहा और जिन्होंने कबजा किया भी थोड़े थोड़े जगा पर तो आप यह देख सकते हैं तो हम बात करते हैं यहां पर देखिए कि शक जाती के बारे में तो फ्रेंड्स देखिए यहां पर जो लिखा हुए इसके इरावा मैं आपको काफी कुछ एक्स्ट्रा भी बताऊंगा तो आपका फर्ज है कि आप उसको सासा लिख लीजिए तो जो जो मैं बुता जाऊंगा जो इसमें नहीं होगा तो आपको सासाथ आप लिख लेना तो देखिए दा ग्रीक वर फॉलोड वाइ शक्स वू कंट्रोल मच लाज पार्ट आफ इंडिया देन दा ग्रीक डिड़ अब देखिए ग्रीक यहनकी इंडो ग्रीक जब राजा में नेंडर थे उनके बाद देखिए ग्रीक के बाद क्या हुआ कि कौन है शक का है जिन्होंने भारत के इंडिया के काफी बड़े हिस्से पर राज किया देवर फाइब ब्रांचेस ओफ दा शक विद देर सीट ओफ पावर इंडिफरेंट पार्ट अफ इंडिया आफगानिसान देखेंगे इंकी पांच ब्रांचेस थी जो शक डिनैस्टी थी जो पांच ब्रांचेस थी जो इंडिया पाकिसलन है फेले हुई थी फ्रेंट्स यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर मैं आपको शक वच्सकी हिस्टरी के बारे में बदा जता हूँ कि शक आएकास है देखे यह थोड़ा साब को लिखेना पड़ेगा साथ देखे इसमें है क्या कि जो शक वंच है ये कैस्पियन सागर यह जो कैस्पियन सी है ये उसका जो इलाका है तो वहाँ पर यह रहते थे आपको छोटी सी कहानी अए नोज देठे pasti से सुनने है तेकि कैस्पियन सागर जो है कैस्पियन c जो है कैस्पियन सी जो यां के आसपर से रहते थे वहां पर př have उन्हें के ऊपर यूची जो कबीला है उन्होंनें हमला कर div yard यानकी शक जो शक है वहाँ पे रहते थे इनके उपर यूची जो कबिला है उन्होंने हमला कर दिया उसकी वज़य से फिर इन्हें वो जगा छोड़के जाना पड़ा अब देखे कि यूची कबिले वाले कौन है फ्रेंड देखे जो यूची लोग है वो तिबबत यनकी जो तिबबत है वहां का उत्तर पस्चिम यनकी नौर्थ वेस्ट वाला जो पार्ट है तिबबत का वहां पर रहने वाले लोग थे यान कि यूची जो एक कबीला था जो उत्तरपसिम यान कि नॉर्थ वेस्ट वाले जो लोग थे उन्होंने के किया शक जाती के उपर जो उपर हमला कर दे जहां पर रहते थे तो उनको शक जो वंच था जो शक जाती थी तो इन्हें वहाँ से अपनी जगा छोड़नी पड़ी जिसके उपर जो शक वंच है वहाँ से चले गए तो जूची पर जाती ने वहाँ पर हमला कर दिया तो देखे उसके बाद किया हुआ फिर यह बैक्ट्रिया आए यानकी अब देखे फ्रेंट्स की यहां पर देखिए कि इनका जो पांच ब्रांचिस थी एक तो इनकी देखे सिंध और पस्चमी जो भारत है इनकी जो वैस्ट अडिया वहाँ पर था यानकी इनका जो एक अबर फुल-fledged independent ruler curiously enough called themselves जात्रप एसन स्क्रिटाईज्ट्री फ्रॉम ऑफ पर्शन जात्रप और गुवर्नर देखे यह अपने आपको खत्रप कहते थे थे यह उत्रिक शत्रप यहनकी नदरंग शत्रप और वेस्टर्ट शत्रप के नाम से ज्रीजाब आपको टक्षिला से वह महाराष्टा मत्रा और गंधार वाले एरिया की तरफ थे तो देखिए कि शत्रप का मीनिंग है यहां पर गुवर्णर आप देखिए कि जो शक डनेश्टी थी ठीक है जो यह इंडिया में आने के कारण क्या था इनके उपर हमले हुए थे काफी तो यह वहां से अपनी जोगा छोड़ते गए अपनी जगा छोड़ते गए जगा छोड़ते छोड़ते यह इंडिया में आ गए तो नहीं यहां पर आके राज किया काफी देर तक आप देखें कि जो उजयन के राजा थे उन्होंने 58 इसा पुरवयन की 58 बीसी में उन्होंने शकों को हराया और उन्होंने विक्रमा दिते अपने आपको विक्रमा दिते कहा यानि कि देखें शक जब इंडिया में आई जब शक इंडिया में तो उन्हें ओजयन के राजा ने 58 बीसी में हरा दिया और उन्होंने अपने आपको विक्रमा दिते की उपाद्धी दी तो फ्रेंड्स यहां पर देखें मापको एक और बात बता हूं यहां पर हमारे पास देखें तीन तरह के कैलेंडर होते हैं शाक़ा कैलेंडर जैसे हैं शकसमबत, विक्रम, समबत और गेरगॉर्ण कैलेंडर इसके बारे मैं अलक से विडियो बनाऊंगा तो उसमें आपको पूरी जान करी दे दूंगा यहाँ पे तो उससे आपको clear हो जाएगा ठीक है friends तो देखें यहाँ पे मैं बात कर रहा था आपको कि किंग जो था उजयान का उन्होंने शक्को को राया और अपना को विक्रमा दित्ते को उपादी दी तो देखें सबसे पहले तो यही थे जिन्होंने उजयान के राजा थे जिन्होंने अपने आपको विक्रमा दित्ते को पादी दी थी और सबसे आखरी जो विक्रमा दित्ते राजा थे वो हिम्मू थे तो सबसे पहले उजयान के राजा हुए की विक्रमा दित्ते, वर्ड का ये मतलब है सूर्य पुत्र, तो चोदा विक्रमा ये ते राजा हुए हैं, तो आखरी ते हेमू, पहले ते उजयन के एन एरा कॉल दा विक्रम संबत इस, record from the time of his victory over the शक, आप देखे उस समय से विक्रम संबत की शुरात हो जाती है, मैंने आपको यहां पर पता है कि विक्रम संबत है, शक्संबत है, ग्रेगोरिन कलेंडर है हमारा, विक्रम संबत देखे start होता है 58 BC से शक्संबत होता है 78 BC से, और बाद में आता है साका कलेंडर, देखे आपको यहां पर मैं बताऊंगा नहीं मैं इसका एक अलग से लेक्चर बनाऊंगा केलेंडर के उपर तो आप इसको जरूर देखे ना इसमें आपको क्लाइटिफिकेशन हो जाएगी ठीक तो देखे इस जो जैन की जब जैन के राजा ने जब शको के उपर अपना देखे उन रूडर थे वो थे रुद्रा दमन वन यहां की रुद्रा दमन जो वन थे वोशक वन्ष के सबसे पावर्फुल राजा थे जो 130-140 की बीच में थे रुद्रा दमन वन इसलिए जान जाते कि उन्होंने जो काठियावार कहां भी पड़ता है गुजरात में तो इन्होंने जो वहां पे सुदर्शन लेक का उसको रिपेर करवाया था इन्हें रिपेर कराया था शक वन्ष के राजा रुद्रा दमन वनन ने आपको एक्जाम में सिधे कौशन पोचेंगे बताइए कि जो काठियावार के सुदर्शन लेके इसका जो रिपेरिंग का काम था वो किस ने करवाया था रुद्रा दमन वननने उसवा देखे इनकी लॉग इंस्क्रिप्शन यानकी जो जुनागड जुनागड कहां पर देखे यह गुजरात में है जुनागड वहां पर देखे रुद्रा दमन वन के बारे में जो उनकी अचीमेंट सी उनके बारे में वहां पर बताया गया है जो काफी लंबा इंस्क् चीन की दिवार का ग्रेट बॉल ओफ चाइना तो देखेए यहां पे आपको छोटा सा आप पाट यहां पे बताता हूं कि वह क्यूं बननी थी आप देखें कि जब शक्वश के उपर जब हमला हुआ था यूची का उसके बाद देखें यहां पर जब यह यहां पर बैक्ट्र जो हून जाती के लोग हैं उन्होंने हमला कर दिया शकों के उपर पहले यूची ने किया फिर हून consistent तो देखें उसके बाद क्या हुआ कि जब इन्होंने हमला किया अब देख्यें हून जाती सी काहां पर हून जाती थि ये उत्री चीन यहनिकि जो नौस वाले पाध है चीन क वहाँ पे रहती थी आप एक तरफ देखे यूची पर जाती हमला कर रही है जो तिबबत की साइट पे रह रही है दूसरी तरफ जो है वो चाइना के जो नौर्थ वाले पार्ट में जो हून जाती हून जो कबीला है वो हमला कर रहे हैं उपर तो उसके बाद देखे जो हून ह होन जो यह थे यह सब पर हमला करते रहते थे अब जो चाइना के जो राजा थे उनको डर था कि उनके उपर हमला ना कर देंगे तो इन्होंने क्या किया तो Great Wall of China इनकी बहुत बड़ी दिवार बना दी जिसकी वज़ा से होनों ने चाइना पर हमला नहीं कर पाए तो देखिए यह धीरे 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 यह हमारे जो शक है वो सिंद में पस्टमी भारत में इनकी इंडिया अफगानिस्तान में वहाँ पे यह फैल गए तो आप यह देख सकते हैं शक के बारे में तो उसके बार हम बात करेंगे पार्थियन के बारे में ठीक है पहले हम बात करें पार आप देखें जो गौन्ट फेरंस दे ये पार्तिन के जो राजा थे इनके टाइम पे देखिए कि जो सैंट थोमस थे वो भारत आये थे कि चैंट यनकी इसाई धरम का परचार करने के लिए आप देखें जो पार्तिन दे वो मूल रूप से इरान में रहते थे तो देखें फ्रेंट्स इरान को आज नाम इरान है तब इसका नाम था परशिया ठीक है तो आगर कहीं परचिया मिले तो बिल्कुल भी घबराईये मत तब देखें ये इरान में रहते थे और इसाई यूग की शिरुआत जो थी ठीक है जो इसाई यूग की शिरुआत जो थी इनके दोरान जो थी वो ही फिर देखें ये भारत चले गए आप देखें जब वहाँ पर इरान में रहते थे वहाँ पर इसाई यूग की शुरुआत हो नहीं लग गई फिर वहाँ से जोड़ गए भारत आ गए उसके बाद देखें कि यूनानी और शको की तुलना में अगर हम देखें तो इन्होंने पहली श्ताब दीन की फर्स सेंजरी थी उसके दोरान देखें जो इन्होंने उत्तर पस्चिमियन की नौर्थ वेस्ट इंडिया के छोटे से जगा पर कबजा किया हुआ था यानकि भारत में इन्होंने नौर्थ वेस्ट के उपर कबजा कर लिया था तो फ्रेंट्स इनका छोटा सा ही कारेकाल है तैने छोटा सा ही है अब हम बात करें याँ आपको कुशानों की कुशान वंच के बारे में देखे कुशान वंच में हम क्या पढ़ते हैं कुशान वंच में हम सिरफ कुशान वंच को इसलिए पढ़ते हैं कि ताकि हम कनिश्क के बारे में पढ़ सके यानकि अगर आपको कुशान वंच के बारे में पढ़ना है आफे इसे मेन करिंश्ट के बारे में जानेंगे and इ Tibi auga डेखे आपको याद होगा मैंने आपको कर Panthemum और Na worries watu पर दो कबीला हैं इन्होंने हमला क्रланे सीए चाइब तक हुआँ आपको कुफा है अपने यूची नीडिया में कुशानवज का राज हो चुका है वीमा कड़फीस established the कुशान 30 as far as currency in the east credit for issuing a large number of gold coin देखे ऐसा माना जाता है कि gold coin की बात की जाए तो ऐसा माना जाता है कि जो सोने की सिक्के की शिरुवात है वो किस ने की थी gold coins की शिरुवात की थी कुशान मच के time पे हुई थी और सबसे जादा सोने के सिक्के कब चले थे गुपता बच के time पे यहनके अगर आगको बूचे की बताई कि सोने के सिक्के कब चले थे कुशान मच के time में सबसे जादा कब चले थे वो चले थे गुपता बच के time पे आप देखें जो वीमा कड़फीसिस है इन्होंने एस्टैबलिश कर दिया था कुशान अथर्टी को उसके बाद इन्होंने काफी देर तक राज किया गोल्ड को तो फ्रेंज देखें मैंने आपको जैसे बताया है कि जो कनिश्क है कुशान मैं कनिश्क के बारे में ही जातर बताया गया है यहनकि हम 95% इसमें कनिश्क के बारे में ही पढ़ते हैं इसमें कनिश्क के बहुत सारे कॉशन बनते हैं अब देखें यहां में बात करते हैं कि जो He was a great patron of Buddhism and fourth Buddhist council is said to have been held under his patronage. His patronized Ashwa Ghosh, the writer of Buddha Charitra, the biography of Buddha and Sutra Lankar and also patronized Charak, the great authority in medical science who wrote Sushirut along with Naga Arjun who wrote Madhimik Sutra. तो फ्रेंड देखें, यहां पर आप देखें कि जो राजा कनेश्क है, वो जो बहुत धरम है, उनके महान सरक्षंग थे, यानि कि वो बहुत धरम को बहुत जादा मानते थे राजा कनेश्क. और ऐसा कहा जाता है कि जो चौथी स्ताब्दी, यानके जो फोर्थ कॉंसल थी, यानके जो चौथी बहुत परिशद थी, तो वो राजा कनेश्क के टाइम पर हो थी. तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि जो कॉंसल है, जनकी ये 72 AD में हुई थी, उस वक्त आप देखें कि राजा कनेश्क थे, जब चौथी बुद्ध कॉंसल हुई थी. उसके बाद देखें कि उन्होंने देखें जो बुद्ध चरित्र, जिन्होंने देखें, बुद्ध चरित्र, जो इसके रजनाकार है, अश्वगोश, और देखें, बुद्ध और सुतलांकर की जो जीवनी है, बुद्ध चरित्र के जो लेखक है, अश्वगोश, ठीक है, जो सरजन थे जैसे मानते हैं कि जो plastic surgery है वो सुचरूती सोर्जन देखे less Machy सै 10, 5 जह सै सर्जन यह जो आरके कोई जखकूं हो जाए तो टांके बारा अलगाने के काम यह करते थे मिशना अब देखें जो जोग होती है जोग उसका इसमाल किया जाता था अब देखें जो यहां पे चरक है वो medical science यहनकि वो medicine के doctor थे यहनकि दो doctor थे उस time पे एक थे surgeon जो दबाईयां देते थे अब देखें उनके time पे सुचरूत ने नागा अर्जन के साथ मिलके माध्यम एक सुत्र लिखा देखें से नागा अर्जन वो नहीं है कि जो हम बड़ा था ना हमने की इंडो-ग्री के time पे जो राजा मिनेंडर की जिनसे बाचित हुई जी नागा अर्जन की जो बहुत विक्षू थे यह वो वाले जगा पे रहते थे पर ये कनिश के समकालिन थे यहनकी कनिश के time पे थे इन्होंने सुश्रूत और नागा जन मिलके माधमिक सुत्र लिखा है देखे पुरूश्पूरा जिसे पिशावर कहते हैं वाज़ कैपिटल ओफ कुशान की राज़ा निकाउन सी थी पुरूश्पूरा जिसे पिशावर जो आजकल पाकिस्तान में है मथरा seem to be their second capital कनिश की कंट्रोल the famous Silk Route in Central Asia which starts from China and passed through his empire in Central Asia and Afghanistan to Iran Western Asia and form the part of Roman Empire आप देखे जो कनिश की की जो दूसरी राग्धा निए तुर्सी थी वो hijo थी मथरा पहली कुआ थी पिशावर दूसरी कुआ थी मथरा अब देखे कनिश्क ने सिल्क रूट, सिल्क रूट देखें, सिल्क रूट है न, देखें, यह वो सिल्क रूट है, जिसके जरीए हम आगे जाके पढ़ेंगे, कि जो सिल्क रूट जो था, जो उसके जरीए वपार होता था, जब सिल्क रूट देखें, आगे जाके बंध हो जाता है, मौडरन गामा पानी के रस्ते से इंडिया में आएंगे तो एक है सिल्क रूट के ऊपर क्या है कि जो कनिश्क है उनका वहाँ बैए कंट्रोल था सिल्क रूट देखे कहां से जरू होता है यह चीन से यहनकी चाइना से शिरू होके यह सेंट्रल एशिया यहनकी मध्य एशिया से होकर गुजरता है और साथ में जेकिए जो पस्चमी एशिया यहनकी जो वेस्टन एशिया है यहनकी सेंट्रल एशिया से वेस्टन एशिया तक पहुंचता है और पूरा जो रोमन सामराज्य यहनकी जो रोमन आपायर है यह वहाँ तक फैला हुआ है यहनकी चाइना से शिरू हो जो विक्रम संवत है उसके शुरुआत होई थी 58 BC में जो राजा विक्रम है ते ने शुरुआत की थी अब देखे जहां पे कनिश्क ने शक्क संवत की शुरुआत कर दी है कब की थी 78 AD में ठीके फ्रेंज जो शक्क संवत है ये गवर्मेंट अफ इंडिया दोरा अपनाया गय है इसके उपर मैं लग से राक्षिर बनाओंगा मैं आपको पहले भी कहा चुक हूँ तो इसके पार में चाहर डिसक्रिस नहीं करेंगे देखे अधा कुशान वर्द फर्स्ट रूलर टू इंडिया टू इश्यू गोल्ड कोईन एंड वाइल स्केल उने विद हायर डिग्र आप देखे कुशान वर्द वो पहले ऐसे शाषक से जिन्होंने गोल्ड कोईन को चलाया था और सबसे ज़्यदा गोल्ड कोईन हमें कहां पे मिलते हैं गुप्ता वर्द के टाइम पे तो आपको कॉशन पूचें बस इसमें यही याद रखना कि गोल्ड कोईन सोने के सिक् गुप्ता वंच के टाइम पे गंधार स्कूल ओफ आट रिसीव दा रॉयल पेटरंगेज और कुशान देखें गंधार स्कूल ओफ आट और मत्रा स्कूल ओफ आट यहां पे क्या होता था कि बुद्ध की मूर्तियां बनाई जाती थी गंधार स्कूल ओफ आट में क्या है क पत्थर का इस्तमाल करते थे पत्थर का तो गंधार स्कुलोफाट जो था वो गशानवानिश के टाइम पे था देर इस बुद्धिस्ट स्टोरी विच से दा किंग अफ पाटली बुद्धर अनेबल तो रेस लाज इंडिमिन्टी अब देखें यहां पे क्या है कि एक बुद्ध कहानी है जो कहती है कि जो पाटली बुद्धर के राजा है जो पाटली बुद्धर के राजा है करेश्क के द्वारा उस पर लाई गई बड़ी क्षतिपूर्थी क्षतिपूर्थी होती है न कि लाई गई वो शतिपूर्थी आप इंगलिश में यहां पे कहते है कि इंडिमिटी जैनकि बुद्धिस्ट अगर हम बुद्ध की कहानी पड़े तो वहाँ पे यह बताया जाता है कि जो पाटली बुद्धर के राजा थे करेश्क जो उन्होंने जो देखे करिश्क जो राजा थे उन्होंने देखे ऐसा होता है कि कई वार क्या होता है कि बहुत जादी चीज का नुकसान हो जाता है तो वो उसमें असमर्थ थे राजा करिश्क उसने ने देखिया कि बुद्ध जो उसके टाइम पे कभी थे ठीक है अश्वगोश और साथ में देखिये जो अदबुद्ध जो यहां पे कौक है ठीक है तो यह उस टाइम के देखिये यह कनिश्की के टाइम पे थे अब देखिये अगर हम बात करें यहां पे पुराने कथा के अनुसार बात करें तो यहां पे देखिये कि जब चौथी कौनसल होनी थी बुद्धिस कौनसल होनी थी तब अश्वगोश को स्पैशली बुलाया गया थीक है अवद से स्पैशली बुलाया गया यहां पे अश्वगोश को की ताकी वो जाके चौथी बुद्धिस कौनसल को अटेंड करें और विवस्तित तरीके से एक सिस्टेमेटिक तरीके से वो बहुत गरंतों को विवस्तित करें बहुत गरंतों वो systematic way से लगाएं उसके बाद देखिए the fourth Buddhist council was held under the patternage of Kanishk at the Kundalavan Monastery in Kashmir देखे चौथी Buddhist council होई थी Kundalavan में तो ये कश्मीर में बढ़ता है but there is another account which locate it in the Kuvana Monastery at Jalandar देखे ऐसा मारे जाता है कि चौथी जो Buddhist council थी वो हुई थी कश्मीर के Kundalavan में पर कई जगा भी ये लिखा है कि Jalandar के कुवा में हुई थी पर actually ये Kundalavan कश्मीर में ही हुई थी according to Hayun Sang the council was summoned by Kanishk on the advice of Mandraval Parsov and he made Vasumitra its president and Ashwagosda its vice president अब देखे ये जो चौथी Buddhist council हुई थी ये किसके टाइम पर हुई थी कनिसके कटाइम पर और जो Buddhist council की तरफ से वहाँ पर head कौन था वहाँ पर head थे जो थे इसके head थे president थे वासumitra और vice president थे अश्वगोश ठीक है ऐसा होता है कि राजा तो होता ही है साथ में Buddhist council की तरफ से कौन head होगा तो वो भी देखा जाता था तो देखे ये वासumitra थे और अश्वगोश वाइस परेजन थे अब देखें यहाँ पर क्या है कि इस जो परिशर यह जो council हुई थी इसमें देखें बहुत दर्शन जो है बहुत दर्शन का जो एक एक Encyclopedia इनकी विश्व कोश त्यार किया गया जिसमें बहुत दर्शन के बारे में इनकी बहुत के बारे में Buddhist philosophy के बारे में लिखा गया तो देखे जिसे बाद में Chinese जो Chinese है उसमें translate किया गया चाइनिस language में तो देखे ये इनकी जो language जी वो संस्क्री थी यानकी जो चोथी Buddhist council होई थी जब ये Encyclopedia लिखा गया तो ये संस्क्री भाषा में था बाद में जाके से Chinese भाषा में convert किया गया ठीक है friends तो यहाँ पर जानते हैं trade and commerce के बारे में देखे friends इस lecture के बाद में आपको एक और lecture बताऊंगा कि इनके क्या परभाग थे ठीक है तो वो अच्छे सम करेंगे तो जानते देखे ट्रेड निंग कमर्स दा ग्रीक सेलर है प्लस डिसकवर्ड मॉंसन इन दा एर 46 तो 47 AD एंड दा डिसकवरी प्रूव्ड ए boon of South India merchant and as it's accelerated the trade activity of South India within the Western world इसका क्या मलब लगा कि जो ग्रीक जो नाविक थे इनकी जो ग्रीक सेलर थे ठीक है जो वपारी थे जो ग्रीक सेलर थे हिपलस उसने देखे कि साल जो 46 ता 47 AD था उसमें देखे मानसुन की खोज की आपे मानसुन की खोज की और देखे यह को जो थी वो South India एंकी जो दक्षिन भारती वपारी है जो South India के जो वपारी है उसके लिए एक वर्दान साबित हुआ क्योंकि देखे इसने जो पस्चमी दुनिया है यहां कि जो Western जो था वर्ड था उसके साथ देखे दक्षिन भारती है यहां कि South India की विपार की गदिविदी को देज गया यानि कि देखे जो हैपलस आई यहां पर 46 तो 47 AD में तो उन्हें देखे यहां पर मानसुन की खोज कर ली तो यहां पर South India था जो यहां के South India के विपारी थे उनके ने बहुत अच्छा रहा क्यों क्योंकि देखे जो वेस्टरन कंट्री से उनके साथ उनका विपार जो था वो बहुत तेज हो गया जिससे पहले नहीं था यानि कि कुशान वंज के टाइम पे अगर हम बात करें तो South India के विपारी जे थे उनका जो वेस्टरन जो कंट्री जो वेस्टरन वर्ड था कंट्री से उनके साथ विपार जो अच्छा हो गया मनुद कोड विच इस प्रहाप्स दा मोस्ट इंपोर्टन कोड अफ कंड़क्ट ऑफ हिंदूस बिलॉंग तो दीज सेंचरी से पोस्ट मुरेन फेज ओली देखे मनुद का जो कोड है जो शायद हिंदू का सबसे इंपोर्टन कोड ओफ कंड़क्ट है इंपोर्टन अचार सहीता है ये केवल देखे मौरे अतर कालियन की जो मौरेन वंश का जो टाइम था के उनी स्ताब्दियों के अंतरगत आता है एइज देखे जो मनुद का कोड है हमें मनु के बारे में कब पता चलता है ये केवल हमें देखे ओनली जो मौरेन अंपार के टाइम के अंसार ही उसके दोरान ही पता चलता है देखे लिए गिल्ड शिस्ट्रम वाद रिचिंग the kings also preferred to have deal with the guild head as that would permit the kings to have regular source of income. देखें, वेपारियों के लिए यहाँ पर क्या हुआ है? कि कई वेपार जो जो मार्क जो रस्ते हैं वो खोले गए, ठीक है? यहाँ पर देखें, गिल्ड सिस्टम अपनाया गया, याँ कि जो वेपारी हैं, उनके लिए देखें कि कई तरह के यहाँ पर रास्ते खोले गए वेपार के लिए, और देखें इन स्ताब्दे में क्या है? कि एक बहुत बड़ी मातरा, याँ कि एक बहुत बड़ी, आप देख सकते हैं कि अगर हम वेस्टन वर्ल्ड की बात करें, देखें, यहाँ पर में काम क्या था है वेपार करना, तो यहाँ पर देखें, वेपारियों के लिए, जो ट्रेडर्स हैं, उनकी सुविधार के का वेपार होता था, उसमें क्या था, कि जो गिल्ड सिस्टम था, वो बहुत उंचाईबर था, तो आप मेरे को कमेंड मॉक्स में लगके पता है कि गिल्ड सिस्टम है क्या, तब ही तो मुझे पता लग पाएगा ना, कि आप इससे कनेक्ट होगी नहीं, देखें राजाओं उनको ऐसा था कि जो इनकी इंकम होगी, वो एक क्या थी, वो एक नियमित होगी, नियमित का यहाँ पर मतलब है कि वो रगलर सोर्स से कैसे इंकम कर सकते हैं, इंडियर सी वे हुज अमाउंट अफ गोल्ड डिव तो इस सेंट्रल एशन कॉंटक्ट्स, देट एक्शली केम फ यहारी मातला में सोना मिला, यहां कि यहां पर देखें, इंडिया में जो सोना है, वो हमें कहां से मिलता है, वो हमें मिलता है, यहां के मध्य इशय संपर्कों से, यहां कि जब वेपार होता देखें, ऑबिसली बात है कि सिक्के चलेंगे, तो यहां पर सोने की सिक्के जब कहां पे यह actually देखे यह अल्टाई परवत से आये थे उस पर देखे ते control of the silk route by the kushan in the first century of christian era was very significant from the point of view of the increasing prosperity of india in these centuries indian traders took great advantage of kushan control over the area through which is the which the west asia bound goods had to grow go through देखे christian yuk की पहली स्ताब्दी के अगर हम बात करें यहां पर देखे जो kushan थे उनके दार देखे जो silk route था उसके उपर काफी control हो चुका था जैसे मैं आपको बताया ना christian yuk yan की जो christian area है जो christian era है ठीक है तो यहां पर देखे कि उनके उपर भी जो देखे जो silk route था उसके उपर क्या था कुषान का फजा था यहनकी जितना वी पार होता था उसके उपर कनिश्क का कबजा था आप देखे इन स्ताब्दियों में क्या हुआ जो भारत जो हमारा उपर जिससे कि भारत को यानिके हमारे इंडिया को बहुत ज़ादा हुआ जिसके वज़े से भारत की या इंडिया की बहुत ज़ादा इंपोर्टनस बढ़ गी अब हर कोई यहाँ पर भारत में आकर वपार करना चाहता था देखें भारती जो वपारी थे जो इंडियन जो ट इंडिया के वपारियों ने तो जिसके देखिए जिसके जरीह क्या हुआ जो पैस्ट एशिया है उसके साथ क्या हुआ कि उसके साथ कहा हुआ कि जो बांड गूट्स वंगी कि जिसको हूता भाउंड शेमान को ऐसे आ पाड़ेगा सभर वो प्रिश्मान को ऐसे बेचते थे दे सेंटरल एशन इंटर्डूस बेटर केवल्डी एंड बेटर टेक्नोलोजी तो बी यूज़ बाई दा इंडियन लिटर अब देखें यहाँ पर क्या है कि जो सेंटरल एशन वाले जो लोग थे उन्हों ने देखें कि बाद में बढ़िया गुट सवार यानकी जो बहतर गुट सवार होते थे और बढ़िया जो टकनीक है उसकी पेशकर्षकी उसको ले किया है और देखें जो ऐसा ही जो इनके समकाली यानकी जो इनके कंटेंप्रेरी थे जैसे कुशान हो गया जो शक है कुशान उसके टाइम पर देखें जो गुट सवार है वो आप ये अच्छे थे वो भी इनके कुशान के टाइम पर ही फिमस हुआ था जैन प्राकृत टेक्स्ट दा कलक्रचार्य कथांक स्चेट्स दा सका या शाका किंग यूज तो बी कॉल्ड शाही अब देखें जैन जो प्राकृत जो टेक्स्ट यह कहते है कि जो जो शक राजा है उनको शाही कहा जाता था उसको बाद एक इन दा पीरिड पीरिड बेटीन सेकंड सेंचरी बीसी टू शेकंड सेंचरी एडी क्राफ्ट वरकिंग मेड ग्रेट प्रोग्रेस और सो डिड क्लोथ मेकिंग सिल्क वीविंग मेकिंग अव आम्स एट्सेक्टरा मत्रा वास नोन फॉर स्पेशल टाइप अ Giri Round Another यहांड़ प्लॉद प्लॉक ESxy चारठ साल से चार शाल साल इसके समय क्या था और देखिए कि जो बहूट अची प्रोग्रेस टी क्राफ्ट वरकिंग की वे स्टेंब पर दिखए क्या को लूट नहीं बनाए जाते थे तीक है जो सिल्क है उसको बनाया जाता था और देखे उस टैम पे क्या था कि जो मत्रा था उसे एक विशेश बिद्गाई एक special type के लिए जाना जाता था जिसे सताका कहते थे इंके मत्रा में जो कपड़ा बनता था उसे सताका कहते थे देखे कुशान ने क्या किया कि जो कॉपर के कोई चला है कहां पे चला है थे नॉर्थ एन नॉर्थ वेस्ट इंडिया में तो कॉशन आ सकता है एक्जाम में Most important town in this phase was Ujjain as it was the nodal point of the two most important routes One came from Kashambi and the other came from Mathra अब देखे यहां पे क्या है कि उस समय Ujjain जो था वहुत ज्यादा important था क्यों तो कि देखे उस समय जो दो जो main रास्ते थे जो दो main important दो routes थे रास्ते थे एक था कुशाम्भी और एक था मत्रा अब देखे उसके बाद Indo-Greeks were the first used to coins that can be directly attributed to kings or dynasty as before these coins could not be attributed to any dynasty and surety they were also the first issued gold coin in India and its crease the number during the period of Kushan देखे यहां पे simple से बात है कि Indo-Greeks जो थे वो first थे जिन्होंने issue के थे coins आप देखे यहां पे जो Indo-Greeks थे उन्होंने सबसे पहले किया था coins यहां कि सिक्के चलाए थे बट यहां पे सोने की सिक्के न चलाए आप सिक्के चलाने वाले पहले कौन है इंडो-Greeks सोने की सिक्के चलाने वाले पहले कौन है Kushans उसके बार ज्यानबा सोने के किसने चलाए थे गुपता पर उन्हें तो आभ इसको यहांपे ऐसे देख सकते हैं अ ठीक है फेरे तो फ्रेंट्स यहांपे यह मां wrong यहां पर आर्टन कल्चर की बात आएगी तो फ्रैंट्स अभी हम इतना ही करेंगे यहां पर तो जो इसका आर्टन कल्चर बगा रहा है वो आपको मैं next lecture में बताऊंगा तो इसके लावा देखें आर्टन कल्चर के इलावा हम काफी कुछ करेंगे जैसे science and technology है काफी कुछ करे रहेखे तो देखे पहले बात करेंगे पौट्री एंड चर्टर की यानि कि मिठी के भरतन और सरंचना हम जानते हैं कि शक और कुषान के टायम पर पौटरी कैसा था और उनका स्ट्रक्चर कैसा देडिए पॉट्री वाज रैड कलरे के इस अगर पीरिड के बात करें जो पोट्री थे इनकी जो मिट्टी के बर्दन थे वो लाल रंके होते थे जो साधे जो साधे होते थे और पॉलिश किये होते थे थे तीक है साधे भी होते थे दोने तरह से पॉलिश भी होते थे उसके बाद देखे दीज वर सिमिलर टू दा थिन क्लोथिंग एंड Red Pottery Discovered During the Kushan Empire in the Central Asia यानि कि देखे कि यह मधेशिया में कुशान समराज्य के दोरान खोजे गए पतले कपड़ों और लाल मिट्टी के बरत्नों के समान थे यानि कि देखे यह किसके समान थे यानि कि जो हम बरत्नों की बात कर रहे हैं लाल मिट्टी के बरतन थे यह वैसे ही कपड़े की तरह पतले ही यहां पर जो मिट्टी के बरतन थे जैसे आज के लो होता न मोटे मोटे बरतन वैसे नहीं थे पतले पतले कपड़े के जैसे मिट्टी के बरतन थे और यह लाल जो थे ठीक है देखें यह जो समय था यह जो टाइम था इस टाइम पर देखें जो इंटे की दिवार है उनका निर्मान जाना जाता था आप देखें जैसे आज कल घर बनाना वो कुछ बीची बनानी हो तो इंटों की दिवार बनती है न तो पहले इससे पहले ऐसा नहीं था जो शक और कुशान का टाइम था उस दौरान से क्या था जो इंटों की दिवार जो बननी शुरू हो गई थी चाहे फर्श हो चाहे छट ह तो वहाँ पिर देट बाइड टायल के रूप में क्या था जी हुी इंटे ज़ली रूट तो यह तो था portrait structure next time करते हैं दा शाका एंदा कुशान started a better cavalry यहनकी शक और कुशान ने बहतर घुड सवार सेना की शुरुआत की cavalry होता है घुड सवार सेना जो घोडे पर सवार होती है the best use of cavalry was seen during the शाका and कुशान period the use of horse, rein and seat on the back was initiated by shakayan कुशान देखे शक और जो कुशान का टाइम था उस तो रान क्या था गोड सवार जो सेना थी वो बहतर उसका उप्योग देखने को मिला क्योंकि इससे बैदे देखी इतने बहतरीन गोड सवार नहीं थे यह शक और कुशान के टाइम पे थे गोडे की देखे जो लगाम है तो यह बहुत बढ़िया कॉशन बनते हैं इसके अलावा अब देखे इसके लावा जो शक है और कुशान है जो ट्यूनिक है जिसे हिंदी में अंग रखा कहते है उसका इस्तमाल करना शुरू किया पगड़ी सी और जो ट्राउजर रेन की पतलून है और भारी भरकम देखे जो लंबे-लंबे कोट है कैप है है हेलमेट है तो इनका जो इन्होंने शुरूत कर दी थी ठीक है तो इस दुरान देखे जो जूते हैं जो शूस है जो पैरहों में पहनते हैं उनकी शुरूत भी शक कोशान के टाइम पे हुई थी जो युद्ध में जीत के लिए बहुत ज़्यादा मदलकार साबित हुए थे ठीक है फ्रेंस आप देखे जो लंबे कोट वगरा है यह सब कुछ है एसा ही देखे कि एक हमें शक राजा की मूर्ती मिलती है जिसका सर नहीं है ठीक है तो कॉशन पुछ लेकते हैं वे कौन सा राजा है जिसकी मूर्ती थे है जिसका सर नहीं है वो शक राजा की मूर्ती है ठीक है लंबे कोट वगरा इन्होंने शुरू किया था तो अब हम बात करें यहां पर agriculture और trade की यहनकी क्रिशियर वपार की क्रिशियर वपार कैसा था यह बात हम करें कि शक और कुशान के टाइम पर क्या क्या चीजे थी Agriculture was encouraged by कुशान's archaeological tracks of irrigation facilities were obtained in Afghanistan, Pakistan and parts of western central Asia अब देखें यहां पर क्या था कि कुशान दोरा जो खेती थी जो क्रिशी थी वो की जाती थी क्रिशियर की इनके दोरान जो हुई थी अफगानिस्तन पाकिस्तान जो पस्चमी एशिया यहनकी जो central जो western central Asia है वो बला जो हिस्सा था उनसे हमें पता चलता है कि यहां पर देखें जो सिंचाई है न जो यहां पर irrigation system था वो फैला हुआ था हम यहां पर देखते हैं कि जो कुशान के टाइम पर agriculture था और अगर हम बात करें अफगानिस्तन पाकिस्तन वेस्टर और central Asia की वहां पर हमें irrigation के कुछ जो है वो वहां पर निशान मिलते हैं direct contact between India and central Asia began during the Saka कुशान period the silk route controlled by कुशान originated from China and spread to Iran and west Asia through central Asia and Afghanistan अब देखे शक कुशान अवधी यहनकि जो शक कुशान का जो टाइम था उसके नहीं देखिए जो भारत यहनकि जो इंडिया और जो Central Asia था उसके बीच में देखे काफी आपसी देखे सीधा संबर्ख था पर पारिक समन था अब देखे जैसे कि हमने बताया था अपने पिछले लेक्चर में कि जो कुशान थे उन्होंने Silk Road यहनकि रेशा मार के उपर अपना कपजा किया हो था जिसकी वज़से क्या था उनकी बहुत जाज चलती थी अवरेशा मार क्या है क्या है जिसकी वज़से मद्धेशिया अफगानिस्तान और इरान जैसे एरिया में क्या था इनसे वपार होता था India has obtained a good amount of gold by trading with Roman Empire through the R.T. Fado located in Central Asia अब देखे भारत ने देखे जो मध्य एशिया के जो में जो स्थेत है इनकी जो सेंटर इश्य में जो स्थेत है अल्ताई जो पहाड है जो अल्ताई परवत है तो उसके माथेम से क्या था है रोमन समराजी के साथ वैपार किया और काफी अच्छी मात्रा में, काफी जो अच्छे अमाउंट में, जो सोना, यह की स्वरन प्रापत किया, गोल्ड प्रापत किया देखे, influence on politics, यहनकी इनका देखे, राज नीती पर क्या प्रवाब था शक कुशान का देखे, शक और कुशान थे, इनका जो शासन था, इनके आपसी जो विचार थे, वो काफी अलगत रहके थे अब देखे, जो कुशान राजा है, वो अपने आपको सन अफ गोडियन की भगवान का पुत्र या ईश्वर का पुत्र कहते थे इश्वर का बेटा कहते थे, अपने आपको कुशान राजा यान की देखे कि इस ताइम पे क्या था, कि जो कुशान है, उसने देखे भारत में जो तानाशाही पढ़नाले के सरकार की शिशवात की, यान की डिक्टेटर्शिप, जो सिस्टम था, जो डिक्टेटर्शिप था, वो कुशान ले किया थे भारत में, ठीक है, सिंपल सा कॉशन बनता है, बताएं कि इंडिया में डिक्टरिशिप जो था वो सिस्टम कौन लेका था वो कुशान राजे लेका थे ताना शाही ताना शाही डिक्टरिशिप होता है जहां पर राजा की ही मर्जी चलेगी और साथ में देखे कि जो पूरा सामराजेन की जो पूरा शासन था वो कई तानाशाही रूपों में विभाजित था कई तानाशाही रूपों में बटा हुआ था और देखे हर एक जो जगा थी वो हर एक उसका तानाशा अलग होता ऐसा नहीं है कि पूरा ही कोशानवंज एकी राजा के अंडर है वहाँ पे क्या था अलग अलग जो तानाशाही जो जगा है वो बांड दी जाती थी यहाँ पे देखे जो दौरा शासन था ड़ल सिस्टम था जो वनशानुगत था यहाँ यहाँ की राजा के बाद उसका बेटा है वो राजा बनेगा दौरी शासन पर नडा थी यहाँ तो एक ही सिम्हें पे देखिये, दो राजा थे जो शासन करते थे, ठीक है? याइन के देखिये ऐसा होता ला कि एक शासन ेक राजा यहां पे क्या था कि यहां पर दो राजा । गधी पर बैटते थे तो इक किस के टाइम पे सा से कुषान के टाइम These were important for Maintaining Newly Conquered territories अब देखे जो टाइम के दोरान देखे जो गवर्णर है जो गवर्णर की पोस्ट है वो भी इनके टाइम पे बनाई गई इनके टाइम पे एक रिवास था कि जो सेना का जो एक गवर्णर होना चाहिए तिक है? जो जो इनको टाइम पर देखे यहां पर था कि जो सेना पती होना चाहिए सेना का अगलग से गवर्नर होना चाहिए जो सेना को गवर्न करे तो यह शुरू किया था ग्रीक्स ने उसके बाद देखिए कि जो गवर्नर है यानकि जो गवर्नर से इनको क्या कहा जाता था इनको strada ghost कहा जाता था उसके बाद जो नए राज़े जीते जाते थे इनके द्वारा वो उनको बनाए रखते थे यानिकि दिगवर्नन का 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 था कि जो नए राज़े जो जो राज़े नए नए जीत के आ रहे हैं जो नए राजय जीतता है जो नए स्टेट बनाता है तो उसको बना के रखे उसको बना कब्जक बना के रखे influence on religion यहनकी धरम पर प्रफाव क्या था दो कुशान किंग्स वर्शिप बुद्धा और शिवा कुशान राजा थे वो बुद्ध और शिव दोनों की पुजा करते थे दोनों राजाओं दोरा देखे यहाँ पर जो सिक्के जारिके थे इन दो देवताओं की चित्र दिखाई देते हैं एक में बुद्ध के भी दिखाई देते हैं दोनों को ही मानते थे बुद्धिसम को भी और हिंदुसरम को भी जो परसीति जुनानी देखे शासक है जो इंडो-ग्रीक है राजा महेंदर या जिसने मेनेंडर भी कहते हैं ठीक है उन्होंने बुद्धिसम अपनाया था तो नेक्स्ट है आठ यहनकी कला कला क्या थी यहां पर देखे कैसा था यहां पर देखे दा शाका एंड कुशान प्रिंसे इंकरेज इंडियन आर्ट तो लाज एक्टेंट फोर इस रिजिए मैनी आर्ट उप स्कूल और लाइ गंधार मत्रा सेंटल अश्या वर क्रेटेड़ देखे यहां पर क्या था यहां पर देखे जो शक और कुशान थे उन्होंने देखे की काफी यहां की जो जो शक और कुशान के राज कमान थे नहीं जो इंडियन आर्टिसन है यहां की जो भारती कला है उसको आगे बढ़ाया इसी कार देखे जो गंधार स्कूल अफ आर्ट है मत्रा स्कूल अफ आर्ट है जो मध्धे एश्या यहां पर अलग तरह से बुद्ध की मूर्तियां बनाई जाती थी यहां पर गंधार में सिर्फ वाइट मार्बल का इस्तबाल होता था मत्रा में रैड का इस्तबाल होता था ऐसे गरके तो आपको एकी लाखे में एकी जगा की एकी जैसी मूर्तियां दिखाई देंगी तो उससे कहते है स्कूल अफ आर्ट तो उस टाइम पर जैसे हमने देखे पड़ा ही है कि वाइट मार्बल इस्तमाल होता था गंधार में रेड होता था मत्रा में जो मूर्तियां बनाते थे तो लिट्रेचर यहां पर देखते हैं लिट्रेच साहित्य कैसा था इनका अब देखें संस्क्रिक डिट्रेचर एंज़ॉई पैटरंगेज्स और फ़ोरें रूर्लस अश्वगोष ग्रेट्रेटर एंज़ॉउई पैटरंगेज्स आफ कुषांस अश्वगोष बुद्धा गस्पल एंद सुन्द्रनंद दा औॉधर अब देखें संस्क्रित साहित्य को विदेशी शास्को का स्रक्षन प्रापत हुआ यानकी जो संस्क्रित लेटरेचर था उनको जो फोरन नूलर थे वो उसको फॉलो करते थे जो अश्व घोश जैसे जो महाल लेखक है ये कुशान वज़ के टाइम पे थे इनको स्कुरिटी मिली हुई थे उनकी आश्व घोश नहीं देखे जो बोधिच रित्र लिखा है और जो सौंदर снफ अटियन थेटर आलसो बिकाम इंडिच विज्ग इन्फॉएंस आफर लाज्ग होंसे जुजव में इसके बाद एक जो उनानी के दोर्णा देखिए कि परदे का इस्तामाल किया गया थेटर में ऐसा थो है कि जैसे स्टेज को पर्दा लगाया जाता है तो इनकी शुराथ की ती इसकी इनकी शुराथ की ती युनानि यह थै कि तो देखे कितने सारे caution बनते हैं आपके exam में अच्छे से आएंगे student हमेशे कहते हैं कि इनमें से caution कैसे बनेंगे वो बनेंगे देखे आप इसको अच्छे से करेंगे खुद-खुद caution बनेंगे अगर आपने इसके से कर लिए कि इसका caution आपसे पूछ लें तो अग्जाम में आप असानी से कर पाओगे तो यहाँ पे हम बात करेंगे next बात करेंगे यहाँ पे science and technology की जो last ही है देखे इंडियन astrology was influenced by Greek ideas which originated the word horashtra with the word horoscope यहन की देखे यहाँ पर जो भारती जोतिश है जो इंडियन horoscope है वो ग्रीक विचारो से प्रभावी थी देखे जहाँ पर क्या था horoscope जो ह्जब्ड जा यहाँ से आ यहां से आया था वो हुरा इन्ट कोइन्स एड बैटर शेप करन्सी दैड ला पंच मार कवाइन विच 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 विपकेम क्वाइट प्रिवलेंट इन इंडिया देहिए उस टाइम पे क्या था जो जो ग्रीक कौइन थे जिजुनानी जो सिख्के थे वह बहुत जादा मशूर थे बहुत जादा वह होता है कि जैसे कोई जैसे कोई मैटल है उसके उपर वो जोर से कोई चीज मारते थे उसके उपर वो उसका डिजाइन बन जाता था जैसे स्वास्तिक कार्माली जै निशान है और उसको जोर बारेंगे तो उसका वो शेफ बन जाएगो ऐसे ठीक है उसे पंच मार्श किक्के कहते हैं अब देखें जो ड्रामा शब्द है वो ड्रैक्मा शब्द से निकला है जो ग्रीक भाषा का शब्द है अब देखें जो भारती हैं जो इंडियन है इन इस दरां चम्डे की जूते बनाने की कला सिखी अब देखें आज को जो हम लैदर के शूज पहनते हैं वो इसी समय की देन है इनकी इसी जुनानियों की देन है वो हमें तो जो शक कोशान के टाइम पे थी अब देखें इस प्रकार क्या हुआ था कि जो आकरमन यांकी जो हमले हुए थे वो मध एशिया यांकी जो सेंट्रल एशिया के जो राजा थे उनको उनके देखें जब वो आये थे उनके दिरान हुए थे इसका असर भारत में भी देखने को मिला यांकी देखें टाइम पे जो युद्ध हो रहे थे जो आकरमन हो रहे थे इसका जो असर भारत पे देखन सब्सक्राइभ में woven राजाख अन्हें 91 01 सबक्राइब देखने को मिलका सब कुछ यहां पर देंगी राजा को सब्सक्राइब करड़ेब करें जोольш यहांकि मेगालिफी कुल्चर एंट pre-sangam era यानकी Megalit जो संस्कृती है वो और pre-sangam era यानकी पूरफ संगam काल यानकी जब हम संगam काल की बात करेंगे चोल चेर पांडिया की उससे पहले वाला क्या क्या था तो उसके बारे में बात करेंगे देखे दे न्यू लिथिक चाको लिथिक amalgam which seems to have been around about 2000 BC continue up to about the middle of the first millennium BC आप देखे कि यहाँ पर की अगर हम बात करें यहाँ पर यह पताया गया है कि जो यह जो Megalit जो शुरुआत है यह कफसे शुरुआत है यह न्यू चैलको लिथिक से शुरू होके यह 2000 BC से लगभग जो first millennium BC है millennium का मला है यहाँ पर 1000 साल यानकि 2000 इसा पुरफ से first millennium BC तक यानकि 1000 साल तक यह चला था ठीक है तो आप देखे यहाँ पर क्या बात हुई है यहाँ पर यह बताया गया है देखे मैं आपको simple सा यह बताता हूँ कि हम पढ़ने क्या बाले है हम पढ़ने बाले कि जो South India की जो history है वो हमें किसी चीज से पता नहीं चलती कि कौन सी history है हमें वो सिरफ ऐसे ही पता चलती कि जैसे मेगा लिथिक का मला होता है बड़ा लिथिक का मला होता है पत्थर यहनकि बड़े बड़े पत्थर देखे जब किसी के देथ हो जाती थी तब वहाँ पर क्या करते थे कि उसको तफनाने के पाँ उसके आसपास बड़े बड़े पत्थर लगा देते थे तो उससे हमें पता जलता है कि हाँ यह जो है यह दक्षिन भारत की या South India की एक जो महत्वपूरन या important रसम थी वहाँ पर एक रिवास था जब कोई मरता था उसके आसपास बड़े बड़े पत्थर लगा दिये जाते थे अगर कोई brave soldier मर जाए भादो सिपाही मर जाए तो उसके आसपास बड़े बड़े पत्थर लगा दिये जाते थे तो इसे पता चल जाता था कि हाँ ये बादोर सिपाही की जो इसे वहाँ पे दफनाया गया है सिंपल इंसान मेरे तो छोड़े पत्तर लगाते थे तो इनके बारे में अगर हम ऐसा देखें न कि साउथ इंड sex औरम से मीलती है वह सिर्फ thấy इंडरी थोड़ी घी जीजे यहीं मिलती है वह सर्फ हमें मेगलिती कल्चर से प्रापत होगी यह संगम काल का जो शुरॉवात है उससे शुरू होने से पहले जो जो टीड़े थी उसके बारे में से हमें South India के बारे में पते चलता है देखे It was then overlapped by the megalithi culture inhabited by the megalith builder They are known not from their actual settlement which is rare but from their graves These are called megaliths because they were encircled by a big piece of stone देखे यहां पे क्या है कि देखे जो megalith है ऐसा नहीं है कि हमें जो अगर हम साउथ इंडिया का बारे में जानना चाहते तो सीधे ही ऐसे मिल जाएगा ऐसा नहीं है हमें जातर जो साउथ इंडिया है उसके बारे में मेगालित से ही पते दोटा है मेगा लित है क्या देखें जैसे मैंने को बताया ना अभी साउथ इंडिया में एक रसम थी कि जब कोई मरता था उसको दफनाने के बाद आसपास क्या है बड़े-बड़े पत्थर के टुकडे लगा दिये जाते थे तो से बोलते हैं मेगा लित देखें यह मैंने अपना जो अच्छु इंदिया का इतिहास है। जो आंधरा कल्चर है वो हमें पतिजलता है उसके सिक्कों से अगर हम कहते हैं कि इनकी इनका वेपार था उनसे वो हमें पतिजलता है सिक्कों से यहन कि जब इसाई युक की शुरुआ थी, क्रिस्चन युक की शुरुआ थी, वो हमें पता चलता है मेगलित कल्चर से, साउथ इंडिया से, उसके बाद अगर हम आंधरा संस्कृती, आंधरा कल्चर की बात करें, उनके बारे में हमें सिक्कों से, क्वाइन से पता चलेगा. This is the time when South India had a large volume of trade with Roman world, again the culture and economic contact between the North and South paved the way for the introduction of material culture brought from the North to deep South by traders, conquerors, jains, buddhists and some brahman mizneries. देखें यहां पर क्या है, कि यहां पर यह बताते हैं कि जैसे देखें मालेजे की North से लेके South तक, कि जो संस्कृत है, जो कल्चर है, अगर हम North के कल्चर की बात करें, अगर हम South के कल्चर की बात करें, तो वो कैसे संपन हो, वो कैसे बना, देखें, वो बना वैपारियों से, यहनकी ट्रेडर से एक कॉंकर्स, यहनकी विजेता, यहनकी एक राजा ने जब किसी जगा जीतले अपने राजे में मिला लिया, जैन है बुद्द्धे, देखे, माले जी कोई राजा है, उसने किसी राजे के उपर हमला किया, उसको अपने अंदर मिला लिया, तो अब देखे कि वो अपना कल्चर वहाँ पर डवैल्प करने की कोशिश करेगा, जैना माले जी किसी राजा ने 가 si रुझा हमला करके उसको अपने अंदर मिला लिया, तो ऑबिसी बात है, वो अपना कल्चर यह वहाँ पर करेगा, तो उसको भाए देखे कि अगर कोई भविपारी उत्त से हुआ है और राजा की वज़े से हुआ है उसके बाद जो जैन है बौध्य धरम जैन धरम जो मशूर हुआ था जब बौध बिक्षु जैन बिक्षु जो थे वह अधिर जब उत्तर से दक्षन के और गए तो उनने वहां भी उसको फिलाया तो ऐसे से करते ही है संस्क्रेट जो है वो कल्चर वो ड्वेल्प हो गया दा विंध्या रेजवास रिकनाइज़ एस दा सदरन लिम्ट ऑफ आरेन लैंड मनु स्टेट डिस्टिंक्ली देट दा कंटी बिडवीन दा हिमाल्य देखें यहाँ बात करते हैं कि जो विंध्या जो रेंज है उसको आरेों की भूमी यानि कि जो आरेन है उनकी दक्षनी सीमा ऐसा का गया कि जो विंध्या वाला जो इलाका था जो विंध्या रेंज थी विंध्या चल जो परवत है ठीक है वो आरे जो लोग है उनका वो सद्रन पार था मनु यहाँ पर देखें मनु यहाँ पर सिंपल सी बात रिशी मनु है यहाँ पर यह कहते हैं कि जब यहाँ पर देखें जो आरे आये थे जो उनका इलाका था वो कौन सा था वो उनका जो इलाका था तो यहां पर यहां पर यह कहने की कोशिश की गई है कि जो उनका जो इस्टर वेस्टर वाला जो पार्ट था वहां पर किन का कबजा था पर कोई दिकर नहीं है यहां पर आपको बिलकूल आसान भाषा में समझाने कोशिश करोंगा आपको अपर यह बताया गया है कि सुतना प्यत्त में बताया गया है कि जो जो शिक्षक थे यानकि जो बुद्धिस्ट जो शिक्षक थे जो टीचर थे बावरी उन्हें ने देखे कोसल को छोड़ दिया कोसाला को छोड़ दिया फिर वो कहां पर जाके बस गए फिर वो असाका तीक है उसाका में जाके बस गए उसाका कहां पर पढ़ता है बाबरी ने बाबरी ने और लूट के साका के बास जाके वह अगीजाbak पश गयीजिते हैं आप देखे जो उनके शिक्षक जो टीचर थे बावरी जो उनके शिश्य थे यानके जो उनके पीपल से यानके जो होते हैं जिनको हम शिश्य कहते हैं या स्टुडेंट कहते हैं वो शिक्षक बावरी के जो शिश्य थे या जो उनके स्टुडेंट थे वो बुद्ध से मिलने के लिए north के तरह जाते थे लिए उनको उनको कौन सा रास्ता दिखे होना पड़ता था उनको नर्मना नदी से लेकर जैन से होके महाईश्मती से होके तो उनको वहाँ से ओकर गुजर ना पड़ता था लेकिन बावरी is set to have been learned in the Vedas and perform Vedic sacrifices देखे अगर हम बावरी को कैसे जानते हैं बावरी नि देखे जो इनके बारे में वेदों से पता चलता है तो उनके बारे में पता चलता है कि इन्होंने काफी जो है वो बलिदान या सेक्रिफाइस दिये थे focusing signature speaks of the pearl and Muslim of the Pandean country आप देखे कोडिले आनले परे पंदरेश के मोथीयों ने बात किया है पंदरेन देश में देखे जो मोति है कोडिले ने बात की हुई है भी नेम ओफ देशिए कैपिन लडाव मृथरा रही रिकॉल आज मृथ इनॉर्थ एंवा प्रस divide account as we have seen narrate the story of Hercules setting his daughter Pandya to rule over the kingdom boarding on the Sadran Sea. आप देखें यहाँ पे जो Pandyan जो राजधानी है Madura ठीक है जो उनकी Pandyan की राजधानी थी Madura जैसे कि मैं देखें यहाँ पे पढ़ते हैं कि जो इनका जो राजधा हरकलीस जो उनकी बेटी थी Pandya यहाँ कि Pandyan वंच का जो राजधा हरकलीस जो उनकी जो बेटी थी Pandya जो उनका कौन सा एरिया था यहाँ कि उनकी बेटी जो थी Pandya उनका कौन से वाला इलाका था उनका South वाला जो एरिया है जो समुदरी एरिया है तुछ के उपर उनका बॉर्डर सता हाए उनकी जो सद्रण सी वाला जो एरिया है उसके उपर किसका शासं था उसके उपर शासं था पांडियन वंच के जिह जो राजत है हरकल्स की बेटी पांडियागा ठीक है तो उसके बाद एख ये In the Mahabharata story of Rishi Agastya Connection with the South India come to his prominence अब देखें यहां पर Rishi Agastya की जो बात हुई है महाबारत में जो हम Rishi Agastya के बार में पढ़ते हैं उनका भी यहां पर देखें South India के साथ connection माना गया है In little Tamil tradition Agastya Sadrali March is accounted for by the interesting legend that the occasion of the Shiva's marriage with Parvati Agastya had to send the South to redress the balance of the Earth which had been rudely disturbed by the assemblage of all the gods of sage in the North अब देखें यहां पर हम देखते हैं Rishi Agastya के बारे में वहां पर मैं कुछ उनके बारे में देखने हूं मिलता देखें यहां पर जब शिव का पार्वती के साथ जब शादी होने वारी थी विवा का जब मैरिज का जो अफसर था तब रिशिय Agastya को एक जिम्मा संपा गया था कि आप जो है वो पूरी दुनिया में क्या करें एक जो बैलस मना के रखें ठीक है बैलस मना के रखें उसके दुनिया में ठीक है जो धरती है वहां पर बैलस मना के रखना है पूरा संतुलन मना के रखना है तो उसकी वज़े से वो बूरी तरह से परशान हो अश्रम राम टेल हिस ब्रदर लक्षमन हा अगस्त इंटेंड अपॉन गुट ऑफ दे वर्ल्ड ओवर्पावर्ड डेली डैमन देरभाई रेडेंड़ दार्थ हेटेबल दिखे जब रमायन में किस्सा है जब राम अपने भाई लक्षमन के साथ जाते है रिशी अगस्त से मि उनको कैसे उनको उनके उपर उनने विजेप रापत की थी उनको कैसे उनके उपर ऊवर्पावर्ड उनको किए था तो जिसकी वज़े से उनने धर्ती को रहने योगे बनाया A beam of Indian cedar found in the place of Nebuchadnezzar, the teak logs found in the temple of the moon God at level belongs to about the same age or a little later the Bevaru Jataks which relates the adventure of the certain Indian merchant who took the first peacock by sea to Babylon all confirmed the existence of active maritime intercourse between the South India and its Western neighbor Now I have told you about the fact that when we talk about it, there are a few countries that have come from India लिए यहोगा पांडाष साथ आप करते थे तो बाताया गया कि वह समुद्र के रास्त थे देखे जो होते हैं जो पैदल करने वाले मोर अपने साथ ले गई थे तो इनके बारे में यहां पर बताया गया और जो बेबी लोन का जो एरिया है वहाँ पे वो कैसे बेबी लोन का देखे जहां पर ऐसा होता था इंडिया के साथ जो रोमन का वी और ग्रीक का वी वो विपार रहता था यहां पर तो कैसे विपार करते थे कैसे वो अपने बंदर काहों के साथ कैसे वो अपने जो पोर्ट से वहां पर इंडिया के साथ कैसे विपार करते थे इंडिया से वो सो अब देखें जो यहां पे जो चानिस हिस्ट्री है वहां पे बताया गया है ठीक है कि कैसे कैसे वापार्थान का इंडिया के साथ जो चीन है वो कैसे इंडिया के साथ चीनी इतियास में चानिस हिस्ट्री में पताया गया है कि वो समुद्री विपार कैसे करते थे जो साथमी स्ताब दी इसा पूरव यानकी जो सेवन सांच्री बीसी है ठीक है तो कैसे तब तक चाइना का इंडिया के साथ विपार रहा था और कुडेलिया का अगर हम अर्शास्त्र देखे तो वहाँ पर यह पता चलता है कि जो उसका अगर हम नौर्थ और साथ की यानकी उत्तर दक्षन के बीच के विपार की बात करे तो कुटलिया कार्शास्तर हमें जो भारत के जो उत्तर और दक्षिनियन की नौर्थ और साउथ का जो व्यपार है जो बिने से वो भी पता चल जाता है दा किंगड़न ऑफ साउथ इंडिया तोगधर विद क्षिलों का यहां पर मदलब है शिर लंका यहां पर साउथ इंडिया की यहां पर सिलोन यानकी श्रिलंका के बारे में जो आशोक का rock addict 30 है और second rock addict या उसके बारे में लिखा गया यानकी एगर हम South India की kingdom की बात करें थो हमें वो rock addict 30 और second में में याइगा The list isn't the second addict in the more complete and Indus of the Name of the चोला, पांटया, सत्य पता केरला पता एन तंबापनी, तंबापनी सिलोन के थे, सिलोन मैंने, शिरलंका, ठीक है, पर्शिया मैंने होता है, इरान, जो आज का इरान है, सिलोन का मलब है, यहाँ पे, ठीक है, शिरलंका, ठीक है फ्रेंट्स, तो यहाँ पे देखे कि, चोल, पांडिया, सतिप होता है, यह जो इनके नाम The short Damali inscription found in the natural rock caverns of the south have many features in common with the similar but the nameless record of Sri Lanka and are the earliest monuments of the Tamil country to which we may assign a date with some confidence. The story of Mahwarath and the Ramayana were well known to the Tamil ports and absorbed from their frequently mentioned. The toll copy states that the marriage and excrement attendant with the ritual was established in the Tamil country by the Aryans. Here we can see South India which has a rock edition. The name is Damali inscription which is a rock edition which is a rock edition. The South India which came to be the kingdom which was in the UK. The similar here is Damali inscription. शिर्लंका में हमें बता चलता है उंको पता था महा भारत व रहमायन के बारे में मनलब है जो रहता जो लाहर ना zuh grammar book है तमिल भाषा की ठीक है यहां पर यह बताया गया है कि जो आरेंग जो आरेंग से जो उन्हें marriage के समय जो कैसे कैसे उन्हें ने ritual जाने की जो कौन-कौन से रीती डिवास थे वो सब कुछ इसमें लिखे गए हैं तोल कापिम में हमें आ रहे हो कि जो शादी करने के जो होते हैं जो रीती रिवास वह हमें पते चलते हैं तो फ्रेंड से आज का लेक्चर अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करिए शेर करिए थोड़ा सब टफ था तो आपको अच्छे स शेख वार बीडेग में में पापको अच्छा करिया अच्छा ओटी दिए जिखे आपको अच्छा आपको अच्छा बादीन